आज तैयार किया है मैंने सूजी का इस्तेमाल करके बहुत ही टेस्टी और एक अलग तरीके का नाश्ता। इस नाश्ते को बनाकर आप अपने बच्चों को लंच बॉक्स में पैक करके दे सकते हैं। अगर आपके घर में कोई भी पार्टी हो तो उसमें भी आप इसको स्नैक्स के रूप में सर्व कर सकते हैं। ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत सॉफ्ट होता है। तो चलिए साथ में मिलके इस नाश्ते को बनाना हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया मैंने ये एक कप बारीक वाली सूजी। तो सबसे पहले हम एक पैन में डाल देते हैं पानी। तो पानी की मात्रा हमें दो कप लेनी है क्योंकि मैं एक कप सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ तो एक कप सूजी के लिए मैंने दो कप पानी इस्तेमाल किया है और इसमें मैंने सूजी को डाल दिया है। साथ ही साथ डाला है इसमें मैंने ये आधा चम्मच नमक। और अब हम सूजी को हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए पका लेते हैं जब तक कि इसका डो तैयार ना हो जाए। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में ये नाश्ता बनाना है तो सूजी की मात्रा बढ़ा दीजिए और उतना ही आप पानी की मात्रा बढ़ा सकते हैं। यानी जितनी आप सूजी लें, उससे डबल मात्रा में पानी लें। जैसा कि मैंने एक कप सूजी के लिए दो कप पानी का इस्तेमाल किया है। ये आप देख सकते हैं गाढ़ा होने लगा है तो इसमें डाला है मैंने दो चम्मच तेल। अच्छे से इसको चला देंगे। चलाने के बाद ये हमारा मिक्सचर बनके रेडी हो चुका है। अब मैं इसको कर लूँगी रूम टेम्परेचर पे पूरी तरीके से ठंडा। उसके बाद आगे की तैयारी करूँगी। सूजी का मिक्सचर हमारा पूरी तरीके से ठंडा हो गया है तो इसमें मैं डाल रही हूँ उबले हुए आलू। तो ये मैंने ये एक आलू लिया है, आलू को कद्दूकस करके डालेंगे, ऐसे फोड़ के नहीं डालेंगे, नहीं तो इसमें छोटे छोटे आलू के टुकड़े आएँगे और ये ख़राब हो जाएगा। और डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, नमक। मैंने यहाँ पर ये आलू डाला है तो इसके हिसाब से मैं थोड़ा सा नमक और डाल रही हूँ, लगभग दो चुटकी के करीब। थोड़ी सी लाल मिर्च जैसे कि आधा चम्मच आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच जीरा और डाला है मैंने आधा चम्मच स्पेशल इंग्रेडिएंट जो कि है आमचूर पाउडर। आप यहाँ पर चाट मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद ये हमारा मिक्सचर बन के रेडी हो चुका है। अब मैंने इसको बोर्ड पे ट्रांसफ़र किया है और ट्रांसफ़र करने के बाद इसको मैंने स्मूथ कर लिया है और हाथों में तेल लगा लिया है और इसकी बना लूँगी मैं गोल गोल बॉल। तो हम फटाफट से ऐसे इसकी गोल गोल बॉल बना के रख लेते हैं। बहुत जल्दी इसकी बॉल बन जाती है, बनने में टाइम नहीं लगता है। ये देखिए, तो बस सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके मैं सारी बॉल्स बना लूँगी।
ये हमारी सारी बॉल्स बन गई है तो एक एक बॉल को डालते हुए हम इसको तेल में डालेंगे और कर लेंगे इनको डीप फ्राई। उलटते पलटते हुए इनको हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक कि इनका कलर चेंज ना हो जाए और ये ऊपर से क्रिस्पी ना हो जाए। ये हमारी बॉल्स तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन इनका कलर आया है और एकदम परफेक्ट बॉल्स बनके तैयार हुई है। इनको निकाल लूँगी और सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके और बॉल्स बना के रख लेती हूँ। दोस्तों, ये हमारा सूजी का बॉल वाला नाश्ता हो गया है खाने के लिए तैयार। इस नाश्ते को सर्व कीजिए आप टमाटो केचप, हरी चटनी या फिर मेयोनीज के साथ, जैसा भी आपको पसंद वैसा इसको खा सकते हैं। आइडिया अच्छा लगा तो कमेंट करके बताएँ। मिलेंगे अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।